नमस्कार दोस्तों, technology smartphone चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो के अंदर मैं बेस्ट फ़ोन बताने वाला हूं जो आप दस हज़ार के आसपास परचेज कर पाएंगे। दस हज़ार के प्राइस पॉइंट पे एक छः हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी, अच्छा कैमरा सेटअप और अच्छा प्रोसेसर वाला फ़ोन आपको मिल जाएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला फ़ोन हमने रखा है सैमसंग गैलेक्सी एफ ट्वेल्व। चलिए इसके स्पेक्स के बारे में जानते हैं, इसके बाद इसके प्रो और कॉन्स के बारे में बताएंगे। बात करें इसके बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन की तो इसकी बॉडी पॉलीकार्बोनेट के साथ आता है, लेकिन बैक पैनल में मैट फिनिश दिया गया है जिससे इसका लुक और अच्छा हो जाता है। इस फोन में एक साथ दो सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इसके बॉटम में सिंगल मोनो स्पीकर और साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है। इस फोन में क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है। 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 5 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा दिया गया है। इस कैमरे से फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं सेल्फी के लिए 8 मेगापिक्सल कैमरा मिलता है। इस कैमरे से फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस फोन में सैमसंग एक्सिनोस का 850 प्रोसेसर दिया गया है। इसमें नॉर्मल गेमिंग कर सकते हैं। इसका अंतुतु स्कोर लगभग एक लाख तीस हज़ार के आसपास है। L P D D R four X वाला रैम और E M M C five point one storage type दिया गया है। यह six point five inch H D plus I P S display V notch के साथ आता है। इसमें 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और मैक्सिमम 400 निट्स की पीक ब्राइटनेस दी गई है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री दिया गया है। इस फ़ोन में छः हज़ार एम एच बैटरी और 15 वाट का चार्जर दिया गया है। फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory के लिए दस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये पे करने होंगे। अब इस फ़ोन के प्रोज की बात करें तो इसमें 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट होने की वजह से इसका डिस्प्ले बहुत स्मूथ चलता है। यह फ़ोन उन यूजर्स के लिए जिनको बहुत अच्छा बैटरी बैकअप वाला फ़ोन चाहिए, क्योंकि इसमें छः हज़ार एम एच बैटरी दिया गया है जो कम से कम दो दिन का बैटरी बैकअप दे देगा। इस फ़ोन में प्राइस के हिसाब से कैमरा अच्छा दिया गया है। इस फ़ोन में नॉर्मल वर्क कर सकते हैं, हैवी वर्क के लिए यह फ़ोन नहीं है। अब इस फ़ोन के कॉन्स की बात करते हैं तो इसमें हैवी वर्क या हैवी गेमिंग करने पर यह फ़ोन लैग से और हैंग करता है। यह फ़ोन थोड़ा मोटा होने की वजह से हैवी महसूस होता है। अगला फ़ोन है रियलमी फिफ्टी ए। चलिए इसके स्पेक्स के बारे में जानते हैं, इसके बाद इसके प्रो और कॉन्स के बारे में बताएंगे। इसकी बॉडी पॉलीकार्बोनेट का दिया गया है। इसमें 6.5 inch H D plus I P S display water drop notch के साथ दिया गया है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास दिया गया है। इसके बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 2 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट कैमरा और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा, साथ में एलईडी फ्लैश दिया गया है। इस कैमरे से फुल एचडी और एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं सेल्फी के लिए 8 megapixel camera water drop notch के साथ दिया गया है। इसमें MediaTek Helio G eighty five processor दिया गया है। इसमें गेमिंग बहुत अच्छे से कर सकते हैं। इसका अंतुतु स्कोर लगभग दो लाख दस हज़ार के आसपास है। प्राइस के हिसाब से बहुत अच्छा स्कोर है। इसके बैक में फिंगरप्रिंट सेंसर और एक साथ दो सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इसमें पावर देने के लिए छः हज़ार एम एच बैटरी के साथ एटीन वाट का चार्जर दिया गया है। यह फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory के साथ दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है।
लेकिन यदि आप ऑफर में परचेज करते हैं तो यह दस हज़ार के प्राइस में मिल जाता है। इस फ़ोन की प्रोस की बात करें तो इसमें छः हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी दिया गया है, जिससे लगभग दो दिन का बैटरी बैकअप दे देगा, जो बहुत अच्छी बात है। इस फ़ोन का परफॉर्मेंस अच्छा है, इसमें मीडियम लेवल का गेमिंग कर सकते हैं। अब इस फ़ोन की कॉन्स की बात करें तो इसमें एच डी प्लस डिस्प्ले दिया गया है, कोई हायर रिफ्रेश रेट नहीं दिया गया है। इस फ़ोन के कैमरे को अपडेट की ज़रूरत है क्योंकि बहुत अच्छे इमेज क्वालिटी नहीं आती है। अगला फ़ोन है मोटोरोला मोटो ई फोर्टी। चलिए इस फ़ोन के स्पेक्स के बारे में जानते हैं, इसके बाद इसके प्रो और कॉन्स के बारे में बताएंगे। यह फ़ोन पॉलीकार्बोनेट बॉडी के साथ आता है, I P fifty two rated है, यानी हल्का फुल्का पानी गिर जाए ज़्यादा इशू नहीं होगा। इसमें एक साथ दो सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इस फ़ोन के बॉटम में सिंगल स्पीकर और बैक में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। इसके बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा के साथ आता है। इस कैमरे से फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा पंच होल के साथ देखने को मिलता है। फ्रंट कैमरे से भी फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस फ़ोन में 6.5 inch H D plus I P S display punch hole के साथ दिया गया है। इसमें 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और मैक्सिमम 400 निट्स की पीक ब्राइटनेस दिया गया है। इसमें यूनिसॉक टी सेवन हंड्रेड का प्रोसेसर दिया गया है। इस फ़ोन का अंतुतु स्कोर लगभग दो लाख बीस हज़ार के आसपास है। L P D D R four X वाला रैम और E M M C five point one storage type दिया गया है। यह पाँच हज़ार एम एच बैटरी के साथ आता है और इसी को चार्ज करने के लिए टेन वाट का चार्जर दिया गया है। यह फ़ोन एक ही स्टोरेज के साथ आता है, फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory के साथ दस हज़ार पचास रुपये पे करने होंगे। इसके प्रोज की बात करें तो यह फ़ोन स्ट्रॉन्ग एंड्रॉयड के साथ आता है। इसमें किसी तरह के एड्स नहीं आएंगे और ना ही इसमें फालतू के एप्लीकेशन दिए गए हैं। 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट होने की वजह से डिस्प्ले बहुत स्मूथ वर्क करता है। इस फ़ोन का परफॉर्मेंस प्राइस के हिसाब से अच्छा है। अब इस फ़ोन के कॉन्स की बात करते हैं तो इसमें सिर्फ टेन वाट का चार्जर दिया गया है, जो कि कम से कम इसमें 18 वाट या 20 वाट का चार्जर होना चाहिए था। इस चार्जर से चार्ज करने में काफ़ी समय लग जाता है। अभी हमने दस हज़ार के रेंज में कुछ स्मार्टफोन के बारे में बताया और उसके प्रो और कॉन्स के बारे में भी बताया है। आशा करता हूँ यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो technology smartphone चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके।